नमस्कार दोस्तों, welcome back to my YouTube channel sailor anchor. मैं हूं आपका दोस्त, आपका साथी, आपका सलाहकार अभिषेक मिश्रा। दोस्तों काफ़ी दिनों बाद वीडियो आ रही है, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टेड होने जा रही है, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। Merchant Navy एक ऐसी जॉब है जिसमें आप 10th class के बाद ही अच्छा पैसा कमाना चालू कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे मेरी कंडीशंस जो मैं पहले की वीडियो में बता चुका हूँ, यहाँ पे आपको घर छोड़ना होगा, आपका स्ट्रगल पीरियड थोड़ा ज़्यादा है, आपको घर से बाहर रहना है, फैमिली सेक्रीफिकेशन। उसके बाद आप जो भी पैसा कमाते हैं वो आपका पैसा तो सेव रहेगा, मगर उसका यूटिलाइज आपको सही तरीके से कैसे करना है ये पता होना चाहिए। मेहनत ज़्यादा है, सेफ्टी का ध्यान रखना है, आपको ओशियंस में सेल करना होता है दोस्तों। और सेलिंग पीरियड ऐसा नहीं है कि आपके 1 डे की सेलिंग हो या 2 डे की हो, sometime it lead 45 days sailing also, 30 days also, 6 hour also. So ये सारे फैक्टर्स हैं, तो ये सारे फैक्टर आपको पता होना चाहिए दोस्तों, घबराने की जरूरत नहीं है। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel sailor anchor पे। अब इस चीज़ों को मैं थोड़ा डिटेल्स में बताऊंगा और ये भी डिस्कस करूंगा कि आप कितना पैसा कमा सकते हैं इनिशियल स्टेज पे। तो ये सारी बातें करते हैं। तो सबसे पहले जो है योग्यता, आपकी मिनिमम योग्यता है वो 10th class होनी चाहिए। 10th class में भी कहीं अब 10th में भी एकदम घटिया परसेंटेज लेके आते हैं और बोलते हैं कि सर इसमें हो जाएगा। दोस्तों 10th में तो कम से कम अच्छे परसेंटेज आप ले आओ। उसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया TS rahman, NuSI, great eastern, इन इंस्टीट्यूट से आप जीपी रेटिंग का कोर्स जो कि 6 मंथ का कोर्स है आराम से आप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जॉब मिलने के 80% चांसेस है। मैं 100% फिर भी नहीं कहूँगा, 20% फिर भी आपका लैगिंग हो सकता है, डिपेंड करता है आपके मेरिट पे, आपकी योग्यता पे। बट फिर भी rather than you are doing from some XYZ किधर किधर से बोलते हो, वहाँ से करने से अच्छा अगर आप इन इंस्टीट्यूट से करते हैं तो आपके काफ़ी सारे मतलब फ़ायदे हो सकते हैं। Not only company, यहाँ पे एजुकेशन ट्रेनिंग अच्छी है एंड जो ट्रेनिंग है, ट्रेनिंग मटेरियल्स आपको दिया जाता है, जो इम्पार्ट कराई जाती है नॉलेज आपको, जो कि शिप पे काम आता है, कैसे सेफ्टी का ध्यान रखना है, चेकलिस्ट का कैसे यूज़ करना है, विदाउट चेकलिस्ट विदाउट परमिट हमें कोई ऐसा काम नहीं करना है। सपोज that आपका चीफ ऑफिसर या captain आपको बोलता है, मान लो आपने कोई फिटर का कोर्स किया है, आपको विदाउट हॉट परमिट वो बोलते हैं कि काम करो, तो आप स्ट्रेट अवे डिनाई कर सकते हो, आप चैलेंज कर सकते हो दोस्तों, ये कर सकते हो। और आप करना भी मत विदाउट परमिट, क्योंकि क्या होता है मैं आपको बता रहा हूँ, एक तो आपकी सेफ्टी नहीं रहती। अगर आप कोई चेकलिस्ट या परमिट यूज़ करोगे तो डेफिनेटली आपको पता होता है कि हाँ भाई ये सारे काम मुझे करने होते हैं। सपोज that मैं हॉट वर्क करने जा रहा हूँ तो मुझे पता है कि हॉट वर्क परमिट में क्या दिया रहता है, इसकी वैलिडिटी कितनी दी होती है, इसका टाइम स्टार्ट कितने बजे से काम होता है, वहाँ पर क्या होता है, ऑक्सीजन वगैरह जो कार्बन मोनोऑक्साइड जो भी अदर गैसेज होते हैं वो सारे चेक किए हैं कि नहीं किए हैं, एक एडिशनल पर्सन स्टैंड बाय है कि नहीं है, फायर एक्सटिंग्विशर रखा है कि नहीं है, फायर होस रेडी है या नहीं है, आपके जो ये फ्लैशबैक अरेस्टर्स हैं बराबर काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, आपकी जो क्या कहते हैं इसमें जो आपके नोजल्स होते हैं, कटिंग नोजल्स होते हैं, उसमें ये जो पाइप्स वगैरह लगी हुई हैं उसमें डबल जुबली क्लिप लगे, तो ये सारी चेकलिस्ट चीज़ें में रहती है। आप टिक करते जाते हो तो एक बार ज़रूर आपके रिमाइंड में रहता है। तो ये तो जस्ट मैं आपको कोई एक अलग टॉपिक में नहीं बता रहा हूँ, जस्ट एक बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो आप 10th base पर जा सकते हैं। आपको अपनी सेफ्टी का ध्यान रखना है, घर से दूर रहना है, आपको समुंदर में रहना होगा। इन सब चीज़ों को ध्यान रखते हुए आप 10th base पर इन इंस्टीट्यूटों से जीपी रेटिंग कर सकते हैं। आइए बात करते हैं अब सैलरी की। सैलरी प्रोस्पेक्ट्स क्या होता है। ये वीडियो जो है स्पेशली मैंने जीपी रेटिंग वालों के लिए बनाई है, क्योंकि उनके लिए मैं बहुत कम वीडियोस बनाता हूँ, उनके बहुत मैसेज आते हैं। और 10th base से हम स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो रहेगी मेरी डीएनएस के लिए रहेगी, और एक यूपीएससी की मैं बार बार भूल जाता हूँ, अभी याद आई तो उसके ऊपर भी बना दूंगा कि Merchant Navy से यूपीएससी कैसे जाते हैं। तो दोस्तों 10th base पे आपके बेसिकली 3 कोर्स होते हैं। एक तो जीपी रेटिंग का होता है, एक सैलून रेटिंग जिसमें कैटरिंग का सिखाया जाता है आपको, जिसमें आप जीएस वगैरह में ज्वाइन करते हैं, और तीसरा आपका ये कटिंग वेल्डिंग का जो होता है, फिटर का होता है। ठीक है, अब तीनों की क्या क्या रैंक होती है। अगर आप सैलून रेटिंग वाला कोर्स करते हो तो आप जीएस में जाओगे, और जीएस में नॉर्मली आपका जो केबिन अरेंजमेंट का, बेडशीट वगैरह अरेंज करना है, केबिन क्लीनिंग का, स्टोर्स का, ये सारा काम रहता है, और प्लस एडिशनल वो चीफ कुक को भी असिस्ट करता है। वही जीएस बाद में जाके चीफ कुक होता है, चीफ कुक जो सबका खाना बनाते हैं। तो चीफ कुक की सैलरी जो होती है अराउंड 1200, 1300, 1500, 1700 तक जाती है, डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी पे। 1700 को आप 80 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, अबाउट 80,000 ये हो गया, 56, 130 और 120 लाख के आसपास उसकी सैलरी होती है। प्लस ओवर टाइम भी मिल जाता है एडिशनल, वो $300 के आसपास मिल जाता है, तो वो 24,000, तो कुल मिला के between 1 to 1.5 lakh chief cook की सैलरी होती है जो खाना बनाते हैं। उसी में जीएस की जो सैलरी होती है इनिशियल स्टेज में जब वो ट्रेनिंग में जाते हैं, STSM में जाते हैं, तो उस टाइम उनकी कम होती है, 400-500 डॉलर होती है। बट उसके बाद जब उनका एक कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है या दो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, जैसे ही एक्सपीरियंस बढ़ता है, तो उनकी सैलरी $1000 से ज़्यादा हो जाती है। तो ये तो मैंने जीएस की बात कर दी। अब आइए डेक रेटिंग की बात करते हैं। तो जो DTSM में जाते हैं, सेम इसी तरीके से इनिशियल स्टेज में उनको 400 टू $500 मिलते हैं, प्लस आपकी जो होल्ड क्लीनिंग का पैसा होता है वो 200-300 या 400 एक्स्ट्रा मंथली, डिपेंड करता है आपकी कौन सी कंपनी है, ओनर क्या है, शिप कैसा है, तो ये सारे फैक्टर्स ध्यान में रखते हुए 500 तो मिलेगा मिलेगा, प्लस एडिशनल आपको 400-500 डॉलर मिल जाता है, जो कि अराउंड 60-70 थाउजेंड के आसपास बन जाता है। और अगर ये 400-500 नहीं मिल रहा है तो अबाउट 30-40 थाउजेंड मिल जाता है। तो जितना आपने जो पैसा लगाया है अपना प्रीसी ट्रेनिंग में, वो एक या दो कॉन्ट्रैक्ट में आप कवर कर सकते हैं DTSM वाले। उसके बाद जब एक बार वो कर लेते हैं तो फिर उनको एक वॉच कीपिंग सर्टिफिकेट निकालना होता है। वो सर्टिफिकेट लेने के बाद फिर दोस्तों जब वो सर्टिफिकेट आ जाता है तो फिर वो OS में ज्वाइन करते हैं, ऑर्डिनरी seamen में, जिसकी salary 1000 to 1200, $1000 या $1200 होती है, जो कि अप्रोक्सीमेट 1 लाख तक उसका ये वेजेस बन जाता है। फिर इसके बाद आइए बात करते हैं फिटर वगैरह के बारे में। तो दोस्तों फिटर बेसिकली वही करते हैं जिन्होंने ITI वगैरह की हो, ITI course किया हो, उसके बाद वो कटिंग वेल्डिंग का कोर्स कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग में वो ट्रेनिंग फिटर में जाते हैं, सेम वही ट्रेनिंग की salary $400-500 ही होती है और डिपेंड करता है ओनर टू ओनर पर, मैक्सिमम 600 या 800 हो जाएगी। फिर जैसे ही ट्रेनिंग के बाद एक्सपीरियंस आ जाता है दोस्तों, तो फिर वेजेस बढ़ना चालू हो जाते हैं। तो इसी तरीके से दोस्तों, और एक क्रू की salary $1400-1500 होती है। जब आपके पास एक्सपीरियंस हो जाएगा 1500 या $1400 या 1300, वो एग्रीमेंट पे होता है, डिपेंड करता है आप किस कंपनी में सेल कर रहे हो। मैं फॉरेन गोइंग शिप्स की बात कर रहा हूँ, इंडियन कोस्टल शिप्स में जाओगे तो वो वेजेस थोड़ा लेस हो जाएंगे, क्योंकि वो इंडिया कोस्ट में करते हैं तो उनकी कंपनी के हिसाब से होता है, टैक्स वगैरह का इशू होता है। बट यहाँ पे आपका कोई टैक्स का इशू नहीं है, ये NRI wages है। तो दोस्तों ये है एक, मैंने आपको मोटा मोटी सिंपल तरीके से आपको ये बता दिया रेटिंग्स के बारे में, तो ये आपको समझ में आ जाएगा। होपफुली वीडियो समझ में आई होगी, मैंने तो काफ़ी डिटेल्स में अच्छे तरीके से बताई है। आप इस पर अमल करिएगा, वीडियो को ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, और जो लोग जाना चाहते हैं वो ये जानिएगा कि आखिर है क्या। और ज़्यादा जानने के लिए आप लोग मेरी वीडियोस देखते रहिए, जो कि रेगुलर तो नहीं कहूँगा मैं, टाइम नहीं मिल पाता है, बट स्टिल 15 डेज 10 डेज में एक वीडियो आ जाती है। इसके अलावा इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो, abhishek.chiefofficer, मैं डिस्क्रिप्शन के लिंक में भी डाल दूंगा। इंस्टाग्राम में भी आप मुझसे सवाल पूछ सकते हो। अब बहुतों का ये क्वेश्चन होगा कि सर आप इंस्टाग्राम में रिप्लाई नहीं देते हो। Yes you are right, I am agree with you. देखो चीज़ें क्या होती है, जैसे आप विदाउट फॉलो मैसेज करते हैं, कहीं क्या होता है डायरेक्ट मैसेज करते हैं, तो वो मैसेजेस या तो हिडन मैसेजेस में चले जाते हैं या स्पैम में चले जाते हैं, जो कि मुझे नज़र नहीं आते हैं, इसलिए मैं उनका रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ। बाकी जो मुझे फॉलो करते हैं उनका भी रिप्लाई मैं समटाइम, तो वो मुझे कमेंट में जब बोलते हैं कि सर आपने रिप्लाई नहीं दिया, तो वापस से मैं कमेंट से उनकी प्रोफाइल में जाके स्ट्रेट अवे रिप्लाई दे देता हूँ। सो दोस्तों मेरा क्या है, मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड बंदा हूँ, जो है फैक्ट है, कोई बैकग्राउंड आपको ऐसा स्टाइलिश नहीं मिलेगा, जो एक्चुअल है वो आपको दिखाते हैं। बस यही है, बने रहिएगा मेरे साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।